क्या तुमने दो दो bujji नोटिस की? क्या तुम्हें भी लगता है कि मूवी में भैरवा के मल्टीपल सूट्स होने वाले हैं? ये न्यू वर्ल्ड क्या है और नाग अश्विन साहब की इस kalki वाली दुनिया में किस टेक्नोलॉजी पे चीजें ऑपरेट हो रही हैं? ऐसी ही लगभग तेरह डिटेल्स जो मेरे हाथ लगी हैं bujji के इंट्रोडक्शन प्रोमो को देखने के बाद, वो सब मैं इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं डिटेल में। तो मेरे जान, एवेंजर्स एंड गेम के बाद एक कैच फ्रेज फेमस हुई थी, लव you three thousand, and अब kalki 2898 AD के बाद एक नई कैच फ्रेज फेमस होने वाली है, लव you bujji. नहीं, मैं एग्जेजरेट नहीं कर रहा हूं, ये मेरी अनेकों भविष्यवाणियों में से एक और भविष्यवाणी है जो सच होने वाली है। और बावले होके ये सोचने की भी कोई जरूरत नहीं है कि मैं बोल रहा हूं कि ये कैच फ्रेज पुराने वाली लव you three thousand वाली कैच फ्रेज को रिप्लेस कर देगी। एक तो मुझे ये समझ नहीं आता कि दो चीजें साथ में एग्जिस्ट क्यों नहीं कर सकती, रिप्लेस करना जरूरी है क्या हर बार? खैर, bujji का इंट्रोडक्शन टीजर kalki मूवी की हाइप को फर्श से अर्श तक लेके चला गया। और हाँ, एक और बात, जिन लोगों को ये गलतफहमी थी कि प्रभास को एक्टिंग नहीं आती, एक्सप्रेशंस नहीं आते फेस पे, वो भैया जाके अपनी भैंस चराए। खैर, तो अब हम डायरेक्ट आते हैं अपने डिटेल्स ब्रेकडाउन पे। डिटेल नंबर वन, तो सबसे पहले तो ओवरऑल टीजर को देख के एक बात समझ आ जाती है कि प्रभास का जो कैरेक्टर है वो मूवी में एक बाउंटी हंटर टाइप का ही कोई कैरेक्टर है। काफी टाइम पहले ये लीक्स भी आई थी and I guess most of the leaks की तरह ही ये वाली लीक भी सही साबित होती नजर आ रही है। बाउंटी हंटर मतलब जो इनाम की रकम के लिए किसी पर्टिकुलर काम को अंजाम देते हैं। अब हाँ, वो काम कुछ भी हो सकता है, किसी मुश्किल जगह से कोई चीज निकाल के लेके आने से लेके सुपारी लेके किसी की जान लेने तक। वेल, इसमें अलग-अलग लेवल होते हैं। भैरवा पैसे के लिए किसी की जान लेने वाला टाइप का काम नहीं करता होगा ऑब्वियसली, बस वो एडवेंचरस लाइफ जीने वाला एक इंसान है जिसको मुश्किलों का सामना करने में मजा आता है और उसमें अगर पैसा भी मिल रहा है तो भाई मजा ही मजा। डिटेल नंबर टू, टीजर के पहले ही शॉट में हमें डायरेक्टर नाग अश्विन की brilliant post apocalyptic world building का नमूना दिखाई दे जाता है। कार में लगे इस यंत्र को देखो, यहाँ इस यंत्र के बीचों बीच एक मैग्नेटिक कैसेट टेप लगी हुई है जिसके द्वारा हम पहले पेन ड्राइव और सीडी आने से पहले अपने कैसेट प्लेयर में सॉन्ग सुना करते थे। अब तुम लोग सोच रहे होंगे कि ये तो 2898 AD है, तो इतने फ्यूचर में डायरेक्टर ने इन कैसेट प्लेयर्स को क्यों सेट किया? तो इसका जवाब मैं दे देता हूं। इसे कहा जाता है रेट्रो फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी। जब किसी पोस्ट अपोकलिप्टिक फ्यूचर में जहां पे दुनिया किसी वजह से बर्बाद हो चुकी होती है, वहां पे ह्यूमैनिटी के साथ ही साथ टेक्नोलॉजी भी ऑलमोस्ट डिस्ट्रॉय हो जाती है। ऐसे में ह्यूमन सिविलाइजेशन को रीएस्टैब्लिश करने के साथ ही साथ ओल्ड टेक्नोलॉजी को भी रिस्टोर किया जाता है। उस टाइम पुरानी से पुरानी टेक्नोलॉजी को नए कॉन्सेप्ट के साथ जोड़ के इस्तेमाल किया जाता है। इसका हालिया एग्जाम्पल तुम्हें फॉल आउट सीरीज में देखने को मिल जाएगा, वो भी एक पोस्ट अपोकलिप्टिक थीम पे बेस्ड थी। वहां पे हमने फ्यूचर में रेट्रो स्टाइल के टीवी सेट देखे, ब्रदरहुड ऑफ स्टील के ये पावर आर्मर्स देखे जिनकी टेक्नोलॉजी काफी रेट्रो स्टाइल में डिजाइन की गई थी। ठीक उसी तरह kalki मूवी भले ही फ्यूचर में सेट है, लेकिन यहाँ पे हमें काफी पुराने जमाने की वो टेक्नोलॉजी हमें इस्तेमाल में होते हुए दिख जाएगी जो कि हम पिछले पचास साल में इस्तेमाल करके छोड़ चुके हैं। रियल लाइफ की बात कर रहा हूं। अगर अब भी समझ नहीं आया तो सीधी भाषा में समझाता हूं।
जुगाड़। इस वाले शॉट में हमें रेट्रो स्टाइल के स्विचेस भी देखने को मिल जाएंगे। डिटेल नंबर थ्री, kalki 2898 AD की दुनिया में मनी को डायरेक्ट यूनिट शब्द के साथ रेफर किया जा रहा है, मतलब रुपया, डॉलर, पाउंड सब खत्म। जो भी करेंसी है उसको यूनिट बोला जाता है। इसलिए bujji bhairava से कह रही है कि इस मिशन के लिए मान लो हमें वन मिलियन यूनिट्स मिल रहे हैं, लेकिन उतना ही ये मिशन कॉम्प्लेक्स भी है। डिटेल नंबर फोर, इस शॉट में हम bujji को इस बंदे के रेटिना को स्कैन करते हुए देख सकते हैं। I guess ये बंदा उसी रेबल आर्मी का मेंबर है जो हमने प्रोजेक्ट के की ग्लिम्स में भी देखी थी, और इन लोगों को किसी बहुत ही टाइट सिक्योरिटी वाली जगह पे किसी चीज को ढूंढने जाना है, और भैरवा काफी फेमस है बाउंटी के लिए काम करने में, तो शायद इन लोगों ने भैरवा को ही ये मिशन सौंपा है, जिसके लिए भैरवा तो पैसे की वजह से रेडी हो जाता है, लेकिन bujji जो कि एक फुल फ्लेज्ड एआई है वो काफी ज्यादा टैक्टिकल एंड कैलकुलेटिव है, जो कि ऑब्वियसली एआई को होना भी चाहिए। तो वो भैरवा से कहती भी है कि इस मिशन में बाउंटी मिलने के चांसेस हैं ज़ीरो पॉइंट वन एट परसेंट। और ऐसा bujji ने इसलिए बोला क्योंकि after retina scan of this person bujji को समझ आ गया कि भाई ये रेबल ग्रुप का मेंबर है और इसके पास वन मिलियन होते तो ये जिंदगी में मजे ले रहा होता, ना कि रेबल ग्रुप का मेंबर होता। अब नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या। लेकिन फिर भी भैरवा bujji को समझाता है कि बी पॉजिटिव, हम मिशन पे जरूर जाएंगे। डिटेल नंबर फाइव, bujji एक ऑटो रेस्पॉन्सिव एआई है, उसकी थॉट प्रोसेस के हिसाब से उसकी लाइट का कलर भी चेंज होता है। रेटिना स्कैन से पहले bujji की लाइट्स का कलर ब्लू था क्योंकि वो पॉजिटिव थी नए मिशन को लेके, लेकिन जैसे उसने रेटिना स्कैन करके ये देखा कि ये बंदा खुद कंगला है, वैसे ही bujji की लाइट्स का कलर भी ब्लू से रेड हो गया, यानी कि एग्रीमेंट में कलर ब्लू होगा और रिजेक्शन में कलर रेड। डिटेल नंबर सिक्स, इस शॉट में हम देख सकते हैं कि भैरवा bujji को लेके जिस जगह जा रहा है उसका नाम है न्यू वर्ल्ड। यहाँ एक टूटा हुआ साइन बोर्ड भी लगा हुआ है, welcome to the new world. अब ऐसी टूटी फूटी जगह का नाम न्यू वर्ल्ड थोड़ा अजीब नहीं लग रहा सुनने में, लेकिन ये जगह एक्चुअल में पहले से ऐसी नहीं थी। हुआ कुछ यूं होगा कि after the destruction of this world कुछ नई इंसानी बस्तियां बसाने की कोशिशें हुई होंगी। मान लो ये दुनिया बर्बाद हुई ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन में, मान लेते हैं, और ऐसा भी मान लो कि दुनिया बर्बाद हुई मास न्यूक्लियर वेपन्स के ट्रिगर होने की वजह से, तो उसके सैकड़ों सालों बाद में भी टू फाइव वन वन एडी में कुछ बचे हुए लोगों ने अर्थ पे कुछ ऐसी जगह ढूंढ निकाली होंगी जहां पर रेडिएशन लेवल कम हो चुका होगा और वो प्लेस इंसान के रहने लायक होगा, ऐसा उनको लगा होगा। इसलिए उन लोगों ने वहां पे इंसानी बस्तियां बसानी शुरू कर दी और उन्हीं में से एक बस्ती थी न्यू वर्ल्ड। लेकिन कुछ टाइम बाद वहां पे फिर से कोई आपदा आ गई और वो बस्ती भी बर्बाद हो गई, मे बी किसी इन्वेजन की वजह से या फिर बचे हुए लोगों का रेडिएशन को लेकर आकलन गलत हो, एक्स वाई जेड कोई भी रीजन हो सकता है। तो ये न्यू वर्ल्ड ऐसी ही इंसानी कॉलोनी के अवशेषों में से एक है। यहाँ पर सब खंडर ही बचे हुए हैं। हम देख सकते हैं कि उस बस्ती में फ्यूचरिस्टिक टाइप की ऊंची बिल्डिंग्स थी, ब्रिज वगैरह भी थे, यहाँ पे शायद कोई पानी का सोर्स भी मिला हो उन्हें, मतलब एक्चुअल में ना मिला हो, उनको लगा हो कि ये सोर्स है, लेकिन अब वहां पे कुछ नहीं है। Detail number seven, next shot में हम भैरवा को कार के अंदर बैठा देख सकते हैं और यहाँ पे हम ध्यान से देखें तो पाएंगे कि ये वही सेम सूट है जो हम अभी तक देखते आए हैं, लेकिन यहाँ इसमें स्लीव्स भी ऐड कर दी गई हैं। इसके पहले ये सूट स्लीवलेस था, यानी कि भैरवा जरूरत पड़ने पर एक ही सूट को डिफरेंट स्टाइल में पहन सकता है, जिसके पीछे वजह सिर्फ फैशन नहीं है, बल्कि इस सूट को ध्यान से देखो तो पता चलेगा कि ये काइंड ऑफ एक मसल सूट की तरह काम करता है। यानी कि मे बी इस सूट में कुछ ऐसी फंक्शनिंग हो कि ये स्लीव्स भैरवा को एक्स्ट्रा फिजिकल स्ट्रेंथ देती हो। इनका मसल वाला स्ट्रक्चर देख के तो ये लग रहा है, यानी कि जब भी भैरवा को कहीं पे एक्स्ट्रा मसल पावर की जरूरत पड़ती है तो वो सूट की स्लीव्स को भी एक्टिवेट कर लेता है। डिटेल नंबर एट, जब kalki की प्रोजेक्ट के वाली ग्लिम्स आई थी उस वक्त काफी लोगों ने बोला था कि ये डिफरेंट सूट है, इसमें एक आर्क रिएक्टर जैसा कुछ लगा हुआ है अलग से और इस वाले में नहीं है। यानी कि इस मूवी में भैरवा मल्टीपल सूट्स का इस्तेमाल करेगा, जबकि ऐसा नहीं है। हम क्लियरली देख सकते हैं कि ये दोनों सेम ही सूट है, बस भैरवा अपनी जरूरत के हिसाब से इस सूट में माइनर अपग्रेड कर सकता है। मे बी ये आर्क रिएक्टर टाइप का डिवाइस भी उसी अपग्रेड का एक हिस्सा हो, और ये अपग्रेड भैरवा ने क्यों किया होगा उसका जवाब भी हमें bujji वाले प्रोमो में ही मिल गया। डिटेल नंबर नाइन, यहाँ इस शॉट में भैरवा अपने शूज को एक्टिवेट करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन पावर सप्लाई में कुछ इंटरप्शंस आ रहे हैं। bujji यहाँ पे कहती भी है कि तुम सिर्फ उन्हें चार्ज करते हो एंड मे बी इन शूज को चार्ज करने की एक लिमिट हो जिसकी वजह से इनका पूरा पोटेंशियल इस्तेमाल में नहीं आ पा रहा हो। तो भैरवा इस वाले शॉट में हो सकता है एक आर्क रिएक्टर जैसा कुछ डिजाइन कर रहा है अपने सूट को, स्पेशली अपने शूज को अनलिमिटेड पावर सप्लाई देने के लिए, जिसके फलस्वरूप हम ग्लिम्स में उसे शूज के सहारे फुल ऑन स्लाइड करते हुए देख सकते हैं और यहाँ पे वो आर्क रिएक्टर इसकी चेस्ट पे मौजूद भी है। डिटेल नंबर टेन, यहाँ इस शॉट में एक और इंटरेस्टिंग डिटेल हमारे हाथ लगती है। भैरवा अपने पावर ग्लव से कुछ छोटे-छोटे एनर्जी बॉल्स टाइप की रिलीज कर रहा है जिनको वो मैनुअली यूज करने जा रहा है कहीं पे। अब ये एनर्जी बॉल्स क्या है वो तो मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन फिलहाल देख के तो ये लग रहा है कि ये छोटे-छोटे एक्सप्लोजिव टाइप्स कुछ हैं जिनसे एक सर्टेन लेवल के एनर्जी ब्लास्ट किए जा सकते हैं। इन बॉल्स को भैरवा अपने ग्लव से डायरेक्ट टारगेट पे शूट भी कर सकता है और चाहे तो अपने हाथ में लेके मैनुअली भी उनका इस्तेमाल कर सकता है। डिटेल नंबर इलेवन, यहाँ मिशन के बीच में जब इन लोगों पे अटैक होता है तो bujji अभी भी नेगेटिव है मिशन के लिए। वो कहती है let's go back, उसकी लाइट का कलर भी रेड है, लेकिन भैरवा कहता है भाई आप तो वापस नहीं जाएंगे। डिटेल नंबर ट्वेल्व, यहाँ इस शॉट में हम एक बड़ा सा स्टैचू भी नोटिस कर सकते हैं जिसके हाथ में एक हेलमेट टाइप का कुछ है और उसने भी एक पर्टिकुलर टाइप का सूट पहना हुआ है। अब मे बी ये जो स्टैचू है वो उस इंसान का हो जिसने इस न्यू वर्ल्ड नाम की बस्ती को बसाया था कभी। ऐसा होता है अमूमन कि जिसने वो बस्ती बसाई थी या तो उसके नाम पे कॉलोनी का नाम रख दिया जाता है या फिर उसका स्टैचू लगा दिया जाता है वहां पे बड़ा सा। एंड सोचने वाली बात यह है कि इस कॉलोनी में इतना बड़ा स्टैचू हमें देखने को मिल रहा है, इवन यहाँ जो ये हाथ टूट के गिर रहा है ये भी यहीं का सीन है। मतलब ये न्यू वर्ल्ड नाम की जगह मूवी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। यहाँ इतनी हाई लेवल की कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी अवेलेबल थी, लेकिन फिर भी इस कॉलोनी का पूरी तरह से कंस्ट्रक्शन हुए बिना ही ये सब लोग एक्सटिंक्ट हो गए। यानी कि यहाँ जो भी हुआ वो बहुत बड़े लेवल पे हुआ होगा। Detail number 13, interestingly there are two Bujjis. एक वो जो कल हमने लाइव इवेंट में देखी और एक वो जो हम मूवी में देखने वाले हैं। अब देखो, भले ही bujji को महिंद्रा टेक की हेल्प से एक लाइव फंक्शनिंग कार के रूप में डेवलप किया गया है, लेकिन रियल वर्ल्ड के भी अपने कुछ फिजिक्स के प्रिंसिपल्स होते हैं। तो इसीलिए लाइव प्रैक्टिकल अवतार जो bujji का कल हमने लाइव इवेंट में देखा उसका डिजाइन थोड़ा अलग है और मूवी में हम जो देखने वाले हैं उसको बाद में सीजी की हेल्प से चेंज किया गया है थोड़ा। फॉर एग्जाम्पल, लाइव मॉडल को स्टीयरिंग व्हील की हेल्प से ऑपरेट किया जा रहा था, लेकिन मूवी वर्जन में स्टीयरिंग व्हील नहीं है, बल्कि वहां पे एक काइंड ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम लगा हुआ है जो कि हमें अमूमन प्लेन वगैरह में देखने को मिल जाता है। दोनों के टायर साइज में भी डिफरेंस है और कॉकपिट भी लिटिल बिट डिफरेंट है, but it's okay, live action में लेके आए यही बहुत बड़ी बात है। खैर, तो ये थी सारी डिटेल्स जो मुझे पकड़ में आई पहली नजर में। आगे भी इसके ऊपर हम बात करेंगे, तब तक तुम लोग बताओ तुम्हें क्या क्या डिटेल्स नजर आई कमेंट सेक्शन में। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।